Hello friends, welcome back to our YouTube channel Orphin Chemistry. Feel positive with chemistry and get all the solution here. दोस्तों, मैं सबसे पहले आप लोगों को थैंक यू कहना चाहूँगा क्योंकि पिछले कुछ दिनों से आप लोगों का रिस्पांस काफ़ी अच्छा रहा है। आई होप आप लोगों को वीडियोस अच्छा लग रहा है, आप लोगों ने सपोर्ट किया और हमारी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप तक सही और सरल कंटेंट पहुंचाने की कोशिश करें। आप लोगों को वीडियोस में जो भी प्रॉब्लम हो, जो भी क्वेश्चन अराइज करने का मन हो, तो आप लोग ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। हम लोग ऑलवेज अवेलेबल हैं क्वेश्चंस का आंसर देने को। So thank you for supporting us and एक बार अगेन थैंक यू। अब हम लोग अपने नए टॉपिक पे जाते हैं। हम लोगों ने पिछले वीडियोस में NEIGHBOURING GROUP PARTICIPATION में लास्ट में मैंने कहा था कि अगले वीडियोज, अगला वीडियो जो आने वाला है वो NEIGHBOURING GROUP PARTICIPATION BY pi bond and NEIGHBOURING GROUP PARTICIPATION by C C single bond और सिग्मा बॉन्ड। तो इन दोनों पे आज मैं वीडियोस बनाने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि कुछ आ, पिछले वीडियोस का यानी कि NEIGHBOURING GROUP PARTICIPATION का कुछ बातें को मैं यहाँ पे ब्रीफली डील करूँ। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में बताया था कि आगे के टॉपिक जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो होगा कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड किस तरह से NGP में इन्वॉल्व होता है और इसके इन्वॉल्वमेंट से रेट ऑफ रिएक्शन में क्या बदलाव देखने को मिलता है। तो इस टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ NGP रिएक्शन के बारे में बता दूं जिस जिस पे हमने पिछले वीडियोस बनाया था। तो इस रिएक्शन में क्या है, हमारा जी जो है एक ऐसा नेबरिंग ग्रुप है जिसके पास एक या एक से अधिक अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। ये अपना अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो अल्फा पोजीशन वाले कार्बन पे अटैक कर देगा और इस वजह से यहाँ पे लिविंग ग्रुप यहाँ से निकल जाएगा। और जी का अटैक कार्बन पे इंटरनल SN2 पाथवे को फॉलो करेगा और एक ऐसा इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन करेगा जो हाईली स्टेबल होता है। और इसी स्टेबिलिटी की वजह से हमें रेट ऑफ रिएक्शन इतना ज़्यादा फास्टर देखने को ओ, मिलता है। अब चूंकि ये सॉल्वोलाइटिक टाइप का रिएक्शन है तो हमारा solvent as a nucleophile act करेगा। तो हमारा जैसे ही न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, कार्बन और जी का के बीच जो न्यूली फॉर्म बॉन्ड है वो टूट जाएगा क्योंकि ये वीक है। हम लोगों ने बताया था इसका कारण क्या है, क्योंकि जी जो है वो अपना unshared pair of electron donate किया जो कि नॉन बॉन्डिंग का होता है, और कार्बन के पास जो वैकेंट ऑर्बिटल है वो कौन सा था, एंटी बॉन्डिंग पर अटैक किया, क्योंकि बॉन्डिंग वाला तो लिविंग ग्रुप है और ये एंटी बॉन्डिंग पर अटैक किया। तो जैसे ही एंटी बॉन्डिंग पर अटैक किया, बॉन्डिंग वाला टूट जाएगा, लिविंग ग्रुप निकल जाएगा। तो अब भी इसके पास बॉन्डिंग वाला ऑर्बिटल खाली पड़ा हुआ है, तो न्यूक्लियोफाइल बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल पर अटैक कर देगा, तो एंटी बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग का जो बॉन्ड है वो टूट जाएगा। जैसे टूटेगा तो ये प्रोडक्ट हम लोगों को देखने को मिलेगा।
और जी जो है वो अपने फिर से उसी पोजीशन पे आ जाएगा जिस पोजीशन में यहाँ सबस्ट्रेट में था, यानी कि जी के कॉन्फ़िगरेशन में कोई बदलाव नहीं हुआ। अब बात की जाए लिविंग ग्रुप और न्यूक्लियोफाइल के कॉन्फ़िगरेशन पे, तो लिविंग ग्रुप जहाँ से निकला था सेम उसी पोजीशन पे न्यूक्लियोफाइल अटैक हुआ। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर डबल इन्वर्जन देखने को मिल रहा है। पहला इन्वर्जन तो यहाँ हमें देखने को मिला SN2 में, एक बार यहाँ इन्वर्जन देखने को मिला और दूसरी बार यहाँ इन्वर्जन देखने को मिला। चूँकि डबल इन्वर्जन हुआ इस वजह से हमें प्रोडक्ट का जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा ही वैसा ही दिख रहा जैसा पहले था, यानी कि रिटेंशन ऑफ प्रोडक्ट हुआ, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हुआ, ठीक है। और ये साइक्लिक रिंग जो बना यहाँ पे थ्री मेंबर का है, इसके जगह पे ये फाइव मेंबर भी हो सकता है और सिक्स मेंबर भी हो सकता है। डिपेंड करेगा कि जिस जी जो है यानी कि NEIGHBOURING GROUP जो है वो बीटा पे है या गामा पे है या डेल्टा पे, जिस भी पोजीशन पे है, ठीक है। तो अब हम लोगों ने इस मैकेनिज्म से जो कुछ बातें को, बातों को जो हम लोगों ने समझा है वो हमने यहाँ लिखा है कि जी जो है वो must be transposition to the leaving group. G जो है वो ट्रांसपोजिशन होना चाहिए चूँकि इसको एंटी बॉन्डिंग में अटैक करना होता है। दूसरा बात कि रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलता है डबल इन्वर्जन के साथ। और ये first order type of reaction है, चूँकि ये जो इंटरमीडिएट है वो स्लोएस्ट स्टेप होता है, इसका फॉर्मेशन स्लोएस्ट स्टेप होता है और रेट ऑफ रिएक्शन भी इसी पे डिपेंड करता है। और इसके फॉर्मेशन में न्यूक्लियोफाइल का कोई भी रोल नहीं है, इस वजह से ये सिर्फ इसके कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। चूँकि ये एक के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है, न्यूक्लियोफाइल का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन को फॉलो करेगा। और हम लोगों ने पहले बता ही दिया है कि सॉल्वो टाइप सॉल्वोलाइसिस रिएक्शन है, इसमें सॉल्वेंट एक्ट करता है एज अ न्यूक्लियोफाइल। अब हम लोग बढ़ते हैं NGP BY एल्कीन या NGP by C C double bond, और इसके बाद हम लोग सी सी सिंगल बॉन्ड के बारे में भी चर्चा करते हैं। Thank you. अब हम लोग बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, NGP BY एल्कीन। तो हमने पहले से ये लिख रखा है कि the pi orbital of an alkene are able to stabilize a transition state by helping to delocalize the positive charge of the carbocation. इस स्टेटमेंट को हम लोग तब समझेंगे जब हम लोग मैकेनिज्म को डिस्कस करेंगे। तो वहाँ जाने से पहले हम लोगों ने ये दो स्ट्रक्चर बना के रखा है जो कि नॉर्बोर्नाइल सिस्टम है, जिसमें से एक अनसेचुरेटेड है और एक सेचुरेटेड है। तो इन दोनों में क्या देखा गया कि ये जो है rate of reaction faster show करता है, वो भी ten to the power eleven times faster ये शो करता है। ऐसा क्यों होता है? तो जैसा हम लोगों ने टॉपिक पर रखा है NGP BY एल्कीन, तो यहाँ पे एक unsaturated carbon carbon double bond है।
तो यहाँ पर जो एल्कीन है, ये डबल बॉन्ड जो है वो एज अ NGP एक्ट करता है और इस वजह से इसका रेट ऑफ रिएक्शन इतना फास्टर है सैचुरेटेड के मुकाबले। ऐसे हम लोग जब NGP रिएक्शन के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने कुछ कुछ पेयर ऑफ कंपाउंड का चार्ट बनाया था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि किस किस टाइप के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कितने अमाउंट में rate of reaction faster show करते हैं और क्यों शो करते हैं। तो कुछ में एल्कीन, तो कुछ में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड देखने को मिला था, कुछ में कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड देखने को मिला था, कुछ में स्टीरियोकेमिकल चेंजेस देखने को मिला था और कुछ में अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखने को मिला था। तो इन सबों की वजह से NGP का rate of reaction faster show करता है। और हम लोग जो भी जिसका टॉपिक है NGP BY एल्कीन, तो हम लोगों ने एक अनसेचुरेटेड लिया, एक सेचुरेटेड लिया। अनसेचुरेटेड वाला ten to the power eleven times faster है और इसमें क्यों फास्टर है इसके बारे में हम लोग अब बात करते हैं इसका मैकेनिज्म बना करके कि जब हम लोग इस अनसेचुरेटेड वाले का एसिटोलाइसिस करते हैं, यानी कि is a type of solvolysis where acetic acid acts as a solvent और जो एसिटेट आयन जो होगा वो एज अ न्यूक्लियोफाइल एक्ट करेगा, इसलिए तो हम लोगों का ये एक मैकेनिज्म है जो हमने बनाया है, जिसमें हम लोगों ने जो रिएक्टेंट लिया है वो एक अनसेचुरेटेड कंपाउंड लिया है नॉर्बोनाइल सिस्टम का, जिसमें टोसाइलेट जो है वो as a leaving group present है। तो इसका जब हम लोग एसिटोलाइसिस करते हैं तो क्या होता है कि हम लोग यहाँ पे यदि देखें तो ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में यहाँ पे बॉन्ड है, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में बॉन्ड है। तो ये इस तरह से बॉन्डिंग बना हुआ है और इसका ये पीछे वाला जो है वो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स है। तो जैसे ही क्या करेगा, ये अटैक करेगा डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड जैसे ही इस पर अटैक करेगा एंटी बॉन्डिंग पे, तो ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा और टोसाइलेट यहाँ से बाहर निकल जाएगा और टीएस यहाँ से बाहर निकल जाएगा। और अब जो इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन हुआ वो कैसा बना, यहाँ पे बॉन्डिंग वाला खाली है, एंटी बॉन्डिंग के साथ ये बॉन्ड बना लिया। चूँकि ये इंटरमीडिएट है तो क्या होगा कि इसके साथ हम लोगों ने ये जो डॉटेड लाइन है वो बनाया है कि एक पार्शियल बॉन्ड का जो है वो फॉर्मेशन हो गया इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में स्टेबिलिटी के लिए। और यहाँ पे थ्री मेंबर रिंग का भी फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन अगर आप इस स्ट्रक्चर में देखें तो थ्री मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है, वन टू और थ्री। तो ये इस रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है, इस रिंग की वजह से ये ट्रांजिशन स्टेट जो इंटरमीडिएट स्टेप है वो स्टेबल है। और एक और बात है, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा था कि the pi orbital of an alkene are able to stabilize transition state by helping to delocalize the positive charge of the carbocation.
ये पाई बॉन्ड क्या करता है, जैसे ही अटैक किया यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो गया, और चूँकि ये होता है यहाँ पर, यहाँ पे अटैक किया, पॉजिटिव चार्ज यहाँ जनरेट हो गया। हम लोग जानते हैं कि चार्ज जितना ज़्यादा स्प्रेड होता है स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है। तो चूँकि इसके पास, और ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो एक हाइब्रिड स्ट्रक्चर है, इसमें हम लोगों ने दिखाया है कि ये डॉटेड लाइन से इधर भी तीन साइक्लिक रंग का साइक्लिक इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन हो सकता है, या फिर इधर से ये, ये तीनों जो है वो साइक्लिक इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन कर सकता है। अब क्या हो गया कि जब जैसे ही ये साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट है और ये ज़्यादा स्टेबल है तो इस पर न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा। तो कहाँ पर अटैक करेगा, तो हम लोग का पहले से यहाँ पर जो ये बॉन्डिंग वाला ऑर्बिटल है वो खाली पड़ा हुआ है, तो न्यूक्लियोफाइल इसी बॉन्डिंग वाले ऑर्बिटल पे अटैक करेगा। जैसे ही अटैक किया तो इन दोनों में से स्ट्रक्चर में से कोई भी एक स्ट्रक्चर को हम लोग ले तो ये वाला बॉन्ड जो है वो टूट जाएगा। जैसे ही टूटेगा फिर से एल्कीन जो है अपने पोजीशन पे आ जाएगा और एसीटेट आयन जो है वहीं जुड़ जाएगा जहाँ से लिविंग ग्रुप यानी कि टोसाइलेट आयन जो है वो बाहर निकला था। तो ये था ओवरऑल इसका मैकेनिज्म कि क्यों जो है अनसेचुरेटेड वाला जो है वो ज़्यादा रेट ऑफ रिएक्शन शो करता है, चूँकि यहाँ पे डबल बॉन्ड जो है NGP की तरह एक्ट कर रहा है, इसके इंटरमीडिएट को स्टेबल कर रहा है, इस वजह से इसका रेट ऑफ रिएक्शन इतना ज़्यादा फास्टर शो करता है। ये था हमारा मैकेनिज्म। और इसके स्टीरियोकेमिस्ट्री के बारे में क्या बात की जाए, जो NGP का था वो सेम इसमें यही रहेगा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ही शो करेगा, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हम लोग को देखने को मिला ही, और सब कुछ NGP की तरह है। बस हमें ये मैकेनिज्म देखना है कि किस तरह से डबल बॉन्ड का इन्वॉल्वमेंट है एज अ NGP. तो हम लोग डिस्कस करने, ये हमारा मैकेनिज्म का डिस्कशन हो गया था। अब हम लोग देखते हैं कि ग्रुप का क्या इफेक्ट होता है, सब्स्टिट्यूएंट का क्या इफेक्ट होता है। तो हम लोग के पास दो टाइप का सब्स्टिट्यूएंट होता है, एक इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग और एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है। अब हम लोग सब्स्टिट्यूएंट में अगर इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप लगा दें, यहाँ पे ई डब्ल्यू जी यहाँ पे लगा दे, तो ये क्या करेगा, ई डब्ल्यू जी के जगह पे हम लोग लगा देते हैं सी एफ थ्री मॉलिक्यूल। ये सी एफ थ्री क्या करता है कि इस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से जो जितना भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो अपने और खींच लेता है। अब ये अनेबल है कि इस पे अटैक कर सके। यहाँ तो जब ये E B, E W G, G नहीं था तो ये इजीली अटैक कर रहा था इसके एंटी बॉन्डिंग में, लेकिन, लेकिन जैसे ही ई डब्ल्यू जी हम लोग लगा दिए तो क्या हो जाएगा कि ये अटैक करने के लिए इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ही नहीं बचेगी, ये सारा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ई डब्ल्यू जी खींच लेता है अपनी ओर। तो एक्सपेरिमेंटल डेटा से हमें पता चला है कि ten to the power six टाइम्स स्लोअर कर देता है। अगर एक ई डब्ल्यू जी ग्रुप लगा देते हैं इन कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के बीच में, तो हम लोगों को एक्सपेरिमेंटल डाटा से पता चलता है कि ten to the power six times जो है वो रेट ऑफ रिएक्शन को स्लो कर देता है। और अगर दो इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप लगा दें तो ten to the power twelve times slower कर देता है रेट ऑफ रिएक्शन को। यानी कि जिस स्पीड से रेट ऑफ रिएक्शन सैचुरेटेड वाले में चल रहा था नॉर्मल स्पीड से, ठीक उसी तरीका से अनसेचुरेटेड वाले में भी उसी रेट ऑफ रिएक्शन से चलेगा जब हम लोग ई डब्ल्यू जी लगा देंगे लाइक सी एफ थ्री, तो ten to the power twelve times जो है वो रेट जो है वो स्लो कर देगा। और अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा देते हैं तो समहाउ वो इंक्रीज ही कराएगा, लेकिन इसका एक्सपेरिमेंटल कोई एविडेंस नहीं है कि कितना ज़्यादा रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कराएगा। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के बारे में कि कैसे carbon carbon single bond NGP में इन्वॉल्व होता है और किस तरह से रेट ऑफ रिएक्शन को फास्टर शो करता है। तो इस आ, के बारे में जानने के लिए हम लोगों ने फिर से नॉर्बोर्नाइल सिस्टम को लिया। सबसे पहले नॉर्बोर्नाइल सिस्टम पर जो एक्सपेरिमेंट किया गया उन्होंने विंस्टीन और हिज कोवर्कर्स ने किया। उन्होंने एक ऐसा सबस्ट्रेट लिया जिसमें ऑप्टिकली एक्टिव एक्सो टू नॉर्बोर्नाइल ब्रोसाइलेट लिया उन्होंने और उसका एसिडिक हाइड्रोलाइसिस किया या फिर एसिटोलाइसिस किया एसिटिक एसिड के साथ। तो उन्होंने प्रोडक्ट मिला वो क्या था कि racemic mixture of two exo isomers मिला है और इंडो आइसोमर नहीं मिला। ये आप लोगों को बार बार दिमाग में खटक रहा होगा कि ये एक्सो आइसोमर्स क्या है और इंडो आइसोमर्स क्या है। तो हम लोग इसकी ब्रीफ नॉलेज में यहाँ पे चलते हैं। हम लोगों ने बाल्डविन रूल पढ़ा था, बाल्डविन रूल, ठीक है। इस रूल में हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड बाहर की ओर टूटता है तो वो एक्सो कहलाएगा, ठीक है। अगर रिंग के बाहर टूटता है तो वो एक्सो कहलाएगा और अगर रिंग के अंदर आता है वो तो इंडो कहलाएगा। तो बताते हैं हम कैसे वो एक्सो और इंडो होगा इसके बारे में। वाई डबल बॉन्ड सी, इसमें कोई भी एक्स वाई सी ऐसे ही एटम से कोई भी, ठीक है, और ये बनाएगा X X C single bond ओके, तो इसमें हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि अगर X जो है वो क्या करेगा, कार्बन पे अटैक करता है या फिर C एटम पे अटैक करता है अपने लोन पेयर से, तो ये वाला डबल बॉन्ड जो है वो टूट के बाहर जाएगा और यहाँ पर एक रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है। मान लेते हैं बीच में भी कोई एक एटम है, तो यहाँ पे मान लेते हैं थ्री मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है और डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड जो है वो रिंग के बाहर जा रहा है, है ना, यहाँ पे ये माइनस चला जाएगा। तो डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड यदि रिंग के बाहर जा रहा है तो वो एक्सो अटैक कहलाएगा, ठीक है। अगर X जो है C पर अटैक करेगा और सी वाई के बीच का जो बॉन्ड है वो डिस्प्लेस होके रिंग के बाहर जाएगा तो वो एक्सो अटैक कहलाएगा। अगर यही X जो है वो C पे अटैक करता है और डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड रिंग के अंदर जाता है, यहाँ देखिए X C के बीच में बॉन्ड है और Y पे जो डबल बॉन्ड था वो डिस्प्लेस होके Y माइनस हो गया, तो ये विद इन रिंग है, तो ये इंडो अटैक कहलाता है, ठीक है। तो ये बाल्डविन रूल ने कहा, बाल्डविन ने कहा था कि अगर डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड रिंग के बाहर जाता है तो वो एक्सो अटैक, डिस्प्लेस किया हुआ बॉन्ड रिंग के अंदर रहता है तो वो इंडो अटैक। अब हम लोग एक्सो और इंडो के बारे में यहाँ जानते हैं, यहाँ पता करते हैं क्या यहाँ पे क्या है कि वन टू थ्री अगर इसका नंबरिंग कर दे फाइव सिक्स, तो विंस्टीन और हिज को वर्कर्स ने देखा था कि वन सिक्स जो है कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड ये असिस्ट करता है NGP के रिएक्शन को फास्टर दिखाने के लिए। तो कैसे अटैक करता है, ये यहाँ पर अटैक करता है। अटैक जैसे ही करता है तो OBS जो है, ब्रोजाइलेट जो है वो टोसाइलेट हम लोगों ने पढ़ा था, ये ब्रोजाइलेट है, ये भी एक लिविंग ग्रुप है। तो जैसे ही वन सिक्स बॉन्ड यहाँ पर अटैक करता है, ये OBS जो है यहाँ से बाहर निकल जाता है। ये तभी बाहर निकलता है जब इसके एंटी बॉन्डिंग में ये अटैक करता है, ठीक है। जैसे ही अटैक किया तो अब इसके मैकेनिज्म पे हम लोग चलेंगे, बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोगों को ये दो रेसमिक मिक्सचर मिला। कैसे मिला, तो जैसे ही one six carbon carbon single bond attack करता है OBS पे, तो कार्बन पे अटैक करता है तो OBS यहाँ से लीव कर जाता है और इसके बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट बनता है। इसके बनने की वजह से क्या हो जाता है कि अब जो एसिटेट आयन है वो अटैक करता है। तो अटैक करने के लिए दो पोजीशन इसके पास रहता है एसिटेट के पास। एक तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो, हुआ होता है तो उस पर एसिटेट आयन अटैक कर देता है, या फिर दूसरा पॉजिटिव आयन यहाँ पर क्रिएट होता है। ये बातें हम पॉजिटिव आयन जो बता रहे हैं यहाँ और यहाँ, उसको हम मैकेनिज्म बता बनाकर भी आपको बता देंगे हम कि कैसे एसीटेट आयन अटैक करता है। तो ये दो रेसमिक मिक्सचर मिला हम लोगों को, जो कि एक एक्सो अटैक था। अब ये एक्सो अटैक ही क्यों बोलेंगे इसको, क्योंकि यहाँ पर जो थ्री मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हुआ वन और सिक्स के बॉन्ड के अटैक होने से, तो ये जो बॉन्ड है वो बाहर की ओर डिस्प्लेस हो गया, इस वजह से इसको एक्सो अटैक बोलते हैं। अगर मान लेते हैं ये इंडो होता, इंडो कैसा होता, इसका एग्जांपल है यहाँ पर हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि एक्सो जो है, एक्सो आइसोमर्स जो है वो 350 गुना ज़्यादा फास्टर रिएक्शन शो करता है इंडो आइसोमर्स के। तो इंडो वाले में क्या है, ओबीएस जो है वहाँ यहाँ आप देख सकते हैं वो इक्विटोरियल है और यहाँ पर एक्सियल है। तो यहाँ पर क्या हो रहा था कि जैसे ही वन सिक्स बॉन्ड टूटा तो इसके एंटी बॉन्डिंग में अटैक किया और ये यहाँ से बाहर निकल गया। लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं है, यहाँ पर इसका एंटी बॉन्डिंग जो है वो ऊपर की ओर है, तो इसके लिए एक अनुकूल जगह ही नहीं मिला कि ये अटैक कर पाएगा, और अटैक नहीं कर पाएगा तो ये नॉर्मल स्पीड से रिएक्शन शो करेगा, है ना। इसके पास जगह था तभी अटैक कर सका और ये फास्ट रिएक्शन शो कर रहा था। तो इस केस में ही क्या होगा, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड जो है एज अ NGP की तरह एक्ट करेगा, क्योंकि इसके पास पॉसिबिलिटी थी एक्ट यहाँ पे अटैक होने की और स्टेबल होने की। तो इस वजह से ये यहाँ पर सिर्फ एक्सो आइसोमर ही बनाता है, इंडो आइसोमर्स का फॉर्मेशन नहीं करता है। तो इस रिएक्शन से जो विंस्टीन है वो दो बात बताएं कि पहली बात उन्होंने कहा कि रिएक्शन से कि solvolysis of an optically active exo isomers give racemic mixture of exo isomers, और दूसरा बात उन्होंने कहा कि high exo endo rate ratio जो है वो वन सिक्स बॉन्ड के असिस्ट होने पर होता है। वन सिक्स बॉन्ड के असिस्ट होने पे जो है हाई एक्सो और लो इंडो रेशियो मिलता है हमें रेट का। और बाय एक्सपेरिमेंटली हमें ये भी पता चला कि 350 गुना ज़्यादा faster rate of reaction show करता है एक्सो इंडो के मुकाबले। अब जो हमने बताया था कि इसका हम लोग मैकेनिज्म आपको बता के दिखा ड्रॉ करके बताएंगे कैसे एसीटेट जो है एक यहाँ पे ऑक्यूपाइड होता है और एक एसीटेट यहाँ पर ऑक्यूपाइड होता है, वो हम बताने जा रहे हैं आपको। तो जैसा कि हमने कहा कि एक्सो नॉर्बोनाइल जो आ, हम लोगों ने सबस्ट्रेट लिया था उसका मैकेनिज्म कैसा है। तो जैसे ही ये वन सिक्स बॉन्ड असिस्ट करेगा यहाँ पर, तो ओबीएस यहाँ से लीव कर जाता है। ओबीएस के लीव करते ही ये इंटरमीडिएट स्टेप हम लोगों को देखने को मिलता है। इस इंटरमीडिएट स्टेप में देखते हैं हम लोग क्या क्या देखने को मिल रहा है। तो जैसे ही ये यहाँ पे अटैक करेगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। तो पहला जो हमारा इंटरमीडिएट का जो स्ट्रक्चर होगा ये ये वाला होगा ए नंबर, और ए और बी आपस में जो है वो इंटरकन्वर्टेबल होगा।
और बी जो है, ये बी वाला जो है वो, ये दोनों जो एक ही स्ट्रक्चर है, बस आप इसको घुमा कर देख सकते हैं, ये बोथ स्ट्रक्चर्स आर सेम, ठीक है। कि इसके वन सिक्स बॉन्ड के असिस्ट होने के बाद, ओ बी एस के निकलने के बाद, ये मेनली दो स्ट्रक्चर हम लोगों को देखने को मिलता है। अब अगला काम क्या हो जाता है, ये क्या है हमारा इंटरमीडिएट स्टेप जो हम लोगों को देखने को मिल रहा है, इस वजह से क्या होता है, रेट ऑफ रिएक्शन फास्टर होता है। अब दूसरा स्टेप आता है ए सी ओ माइनस का अटैक होने का। चूँकि ये एसिटोलाइसिस रिएक्शन है तो ए सी ओ माइनस क्या करेगा, अटैक करेगा। अगर ए वाले पर अटैक करता है तो हम लोगों को ये वाला प्रोडक्ट मिलता है, जिसको ये भी एक एक्सो आइसोमर ही है और दूसरा वाला भी है एक्सो आइसोमर, ठीक है। चूँकि दोनों एक्सो आइसोमर ही है, बस जगह जो है एसीटेट का डिफरेंट जगह है और जो सबस्ट्रेट है वो हमारा ऑप्टिकली एक्टिव है, इसलिए जो हमारा प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है, रेसमिक मिक्सचर बनता है, ठीक है। ऑप्टिकली एक्टिव सबस्ट्रेट था हमारा और न्यूक्लियोफाइल के अटैक होने पर जो है दोनों की पॉसिबिलिटीज सेम आ रही थी बनने की, इसलिए जो हमारा जो रिजल्टेंट जो प्रोडक्ट है वो रेसमिक मिक्सचर है। तो ये हमारा मैकेनिज्म हो गया कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड किस तरह से एक्ट करता है एज ए NEIGHBOURING GROUP। इसमें रिटेंशन ऑफ प्रोडक्ट नहीं मिल रहा तो यहाँ पे रेसमिक मिक्सचर का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी कि रेसमाइजेशन हो रहा है, और रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या होगा, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स को ही फॉलो करेगा। और ये तमाम बातें जो हैं वो सेम है जिस तरह से हम लोगों ने NGP में पढ़ा था। तो ये हमारा NGP वाला जो टॉपिक है वो एंड हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और share भी कीजिए। और अगर कुछ भी पूछने का मन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, आपको आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। और हमारे पीछे के सारे वीडियोस का लिंक जो हमारे डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करके आ, अलग टॉपिक पे भी वीडियोस देख सकते हैं। Thank you.